तो सबसे पहले आप लोग ये क्वेश्चन देखो। ये क्वेश्चन आपसे कल NTPC Exam 4 February को Shift-1 में पूछा गया था और ये क्वेश्चन आपके क्यूब के कटिंग वाले बेस पर क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछे गए थे। आप लोग देख सकते हो और चाहो तो एक बार खुद से भी ट्राई कर सकते हो वीडियो पॉज करके। यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोला गया था, बड़ी थोड़ा मजेदार क्वेश्चन था। क्या बोला गया था कि तीन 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 के एक क्यूब को सभी छह सतह से चित्रित किया गया है। अगर मैं क्यूब को एक एक के के सत्ताईस बराबर क्यूब्स में काटता हूं तो वास्तव में दो सतह पर कितने क्यूब्स पेंट किए जाएंगे, ये आपसे क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था। अब यहाँ पर ध्यान से देखो, आपसे क्वेश्चन में दो सतह पर पूछा गया था। हो सकता था आपसे पूछ लिया था कि तीन सतह पर कितने पेंट्स होंगे, ये आपसे पूछ सकता था, या फिर एक सतह पर पूछ सकता था, या फिर आपसे यहां पर ऐसे भी पूछ सकता था कि बिना सतह वाले कितने ऐसे क्यूब्स होंगे, वो भी आपसे पूछ सकता था। तो इसका हम हल्का कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। यहाँ पर आपको बनाना एकदम भी से नहीं है, आपको यहाँ पर केवल समझने के ऊपर है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहूंगा। जैसे कि आपको एक, आपको पता है एक घन दे रखा था, यहाँ पर इस क्वेश्चन में तो आपको डायमेंशन भी दे रखा था, बट डायमेंशन की कोई भी जरूरत नहीं थी। जब क्वेश्चन में बोल ही रखा है कि एक बड़ा सा क्यूब है जिसका डायमेंशन तीन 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 के है, उसको सत्ताईस इक्वल पार्ट्स में कट किया गया है। हो सकता था क्वेश्चन में आपको ऐसे भी बोल सकता था, ये तो आपको पूरा डायरेक्टली दे रखा था। जब क्वेश्चन को थोड़ा मॉडरेट बनाया जाता है ना, तब क्या बोल दिया जाता है कि इसको, इसमें मतलब इस वाले घन में इक्वल इक्वल छह कट किए गए हैं। तब भी जब आपके जब छह इक्वल इक्वल भाग में जब कट होंगे ना, तब भी जाके सत्ताईस इक्वल पार्ट्स में ही कट के बराबर होगा। बात समझ आ रहा? तो यहाँ तो आपको ऐसे कुछ बोला ही नहीं गया था, डायरेक्ट आपको बोला गया था कि इसके टोटल सत्ताईस इक्वल पार्ट किए गए, जिसका डायमेंशन भी आपको दे रखा था। अब क्वेश्चन में यही पूछा गया था, जो सत्ताईस इक्वल पार्ट्स आपके जो कटेंगे छोटे छोटे क्यूब के, उसमें दो सतह पर कितने सारे क्यूब होंगे, वही उन्हीं के आपको संख्या बतानी थी। तो दो का पूछे, तीन का पूछे, एक का पूछे, या फिर बिना कोई पेंटेड वाला क्यूब का पूछे, तो सारा चीज को अब हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले तो आपको पता है क्यूब के बारे कि एक क्यूब में यानी एक घन में टोटल छह सरफेस होते हैं, यानी छह सतह होते हैं। ये तो समझ आया आप लोगों को। अगर मैं इसके वर्टिसेस की बात करूं तो टोटल इसके कितने शीर्ष होते हैं, तो आप बोलोगे आठ शीर्ष होते हैं। चलो ये भी सही है। अगर मैं बात करूं उसके टोटल कितने एज होते हैं, तो जिसको हम लोग बोलते हैं किनारे, तो टोटल से कितने किनारे होते हैं, टोटल बार, बारह किनारे होते हैं। ये भी आप लोग जानते होंगे। ये था बेसिक चीज। अब समझना, अब मैं इसका डायरेक्ट से डायग्राम दिखाता हूं, अब आपको खुद ही समझ आ जाएगा। देखो हमसे क्या बोला था कि दो सरफेस पेंटेड वाला चाहिए, तो आप ही समझो जब ये आपके टोटल सत्ताईस इक्वल पार्ट्स में जब ये कटेगा तो कौन कौन सा सरफेस आपका दो दो, मतलब कौन कौन सा क्यूब आपका, कौन से वाले क्यूब आपका दो सरफेस में आपको केवल दिखेगा, ये वाला दिखेगा, ये वाला कट के यहां से ये वाला दिखेगा, यानी टॉप में मैं केवल देख रहा हूं टॉप से, तो ये वाला इस तरीके से ये वाला भी दिखेगा और ये वाला भी क्या होगा, केवल दो ही साइड से आपको दिखेगा पेंटेड। आप इसको थोड़ा फील करो, चीजों को समझने की कोशिश करो। टॉप में टोटल कितने दिखेंगे, चार दिखेंगे। उसी तरीके से मिडिल में भी अगर आप देखोगे तो ये वाला दिखेगा एक, यहां से एक हो गया और फिर यहां से एक हो गया और एक आपका पीछे से बैक साइड से, तो टोटल यहां ऊपर चार, मिडिल में चार और फिर नीचे भी अगर आप देखोगे तो ये वाला भी आपको दिख रहा होगा, यहां से ये वाला भी दिख रहा होगा और बचे दो पीछे आपके, यानी टोटल चार आठ बारह, यानी टोटल बारह ठो आपके ऐसे क्यूब होंगे जिनके सिर्फ दो फेसेस पर पेंटेड होगा। तो इसका आंसर सिंपली आप दे सकते थे बारह। अगर तीन फेसेस अगर पेंटेड से अगर आपसे पूछा जाता है कि तीन फेसेस वाले कितने होंगे, तो फिर आप मुझे बताओ कौन कौन सा वो वाला क्यूब होता, तो ये वाला वर्टिसेस वाला होता, किनारे वाला, क्योंकि यहां से भी कलर, यहां से भी कलर, यहां से भी कलर, तो टोटल कितने होते, ऊपर चार और नीचे चार, यानी टोटल आपके आठ फेस आपके होते क्यूब, क्यूब मतलब क्यूब। क्लियर है? अगर आपसे एक एक फेस वाला पेंटेड पूछता तो कौन सा होता, अब आप ही लोग मुझे बताओ एक एक वाला क्यूब, तो ये वाला होता, ये बीच वाला, क्योंकि बीच वाला में केवल ऊपर में आपको कलर दिख रहा, इसी तरीके से ये वाला, ये वाला, तो टोटल छह फेसेस होते हैं, तो छह फेसेस का एक एक ठो, यानी ये आपको सिक्स हो जाता। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लेता कि बताओ ऐसे कितने क्यूब होंगे जिन पे कोई भी पेंटेड नहीं होता, तो सिर्फ और सिर्फ एक ही क्यूब होता, वो कौन सा होता, तो आप भी समझ गए, वो अंदर वाला बीच में जो होता उसको कहीं से भी पेंटेड नहीं होता, तो इसका आंसर फिर वन हो जाता। क्लियर है? अब क्वेश्चन में कुछ भी पूछा जा सकता है, आप चीजों को समझ गए, बस यही चीज आपको समझना था, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। हेल्पफुल रहा तो प्लीज वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा, और चैनल पहली दफा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।